रूस Ukraine जंग के बीच अमेरिका के राष्ट्रपति Joe Biden का बड़ा बयान सामने आया है। बाइडेन ने रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर Putin को युद्ध अपराधी कहा है। साथ ही रूस के खिलाफ लड़ने के लिए बाइडेन ने Ukraine को भारी भरकम आर्थिक मदद के साथ आठ सौ एंटी एयरक्राफ्ट गन्स देने का भी ऐलान किया है।
Ukraine पर रूस के हमले के इक्कीस दिन बाद अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden ने Putin पर बोला है सबसे बड़ा हमला। बाइडेन ने Putin को बताया है युद्ध अपराधी। जरा रिपोर्टर के साथ बाइडेन का सवाल जवाब सुनिए। बाइडेन के इस बयान पर रूस बेफर पड़ा है। रूसी समाचार एजेंसी तास के मुताबिक रूसी राष्ट्रपति के प्रेस सचिव दिमित्री पेस्कोव ने इस पर तीखी प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए कहा, अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden का रूसी नेता व्लादिमीर Putin को युद्ध अपराधी के रूप में पेश करना अस्वीकार्य और अक्षम्य है। इस बीच अमेरिकी राष्ट्रपति ने रूस से जंग में Ukraine की भारी मदद का ऐलान किया है। बाइडेन ने Ukraine को आठ सौ मिलियन डॉलर की अतिरिक्त सुरक्षा सहायता देने का ऐलान किया है। इसमें आठ सौ एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम शामिल है। रूसी विमानों और हेलीकॉप्टर के हमले से बचाव में Ukraine के लिए ये एंटी एयरक्राफ्ट गन मददगार साबित होंगे। साथ ही बाइडेन ने नौ हज़ार एंटी आर्मर सिस्टम, ड्रोन और मशीन गन, शॉटगन, ग्रेनेड जैसे सात हज़ार छोटे हथियार भी देंगे। इससे युद्ध के मैदान में उतरे Ukraine के आम लोगों को मदद मिलेगी।
This new package on its own is going to provide unprecedented assistance to Ukraine. It includes eight hundred anti-aircraft systems to make sure the Ukrainian military can continue to, can continue to stop the planes and helicopters that have been attacking their people and to defend their Ukrainian airspace.
Biden के मुताबिक रूस Ukraine में रिहायशी बिल्डिंग, अस्पताल, प्रसूति गृहों को निशाना बना रहा है, जो बेहद शर्मनाक है।
Putin is inflicting appalling, appalling devastation and horror on Ukraine, bombing apartment buildings, maternity wards, hospitals. I mean, it's, it's god-awful.
Ukraine में रूस के खिलाफ जंग में अमेरिका पहले ही अपने सैनिक भेजने से इनकार कर चुका है, लेकिन रूस की कमर तोड़ने के लिए बाइडेन ने सख्त प्रतिबंधों के रूप में दूसरा रास्ता चुना है। क्या इन सख्तियों के बावजूद Putin Ukraine पर नरम पड़ेंगे? आज तक ब्यूरो।